तो इसीलिए जिनको लगता है कलयुग पीक पर है तो नहीं, कलयुग अभी बहुत छोटा है, डॉट के जितना है। लेकिन जो डॉट शुरू हो रहा है अब, तो वो जो दुख है, वो जो प्रॉब्लम्स है, वो जो टेंशन है, वो जो स्ट्रेस है, लोगों को बहुत आ रहे हैं, क्योंकि उनको जो भगवान और उनकी बातें सबसे सब लोग अलग हो चुके हैं। ये कलयुग का रूप है कि आप भगवान से दूर हो जाएंगे, लेकिन इट टेक्स टाइम वो एक्चुअल कलयुग आने में। तो इसीलिए उनको जब spirituality से इन चीज़ों से आसानी हो रही है, एक ईजीनेस मिल रही है, एक कंफर्ट मिल रहा है और वो लोग टफ सिचुएशंस को हैंडल कर पा रहे हैं। spirituality का एक और रीज़न है कि आज ज़्यादा लोग करते हैं। ये मैंने आई थिंक मैंने कहीं कथा करी थी, वो एक बहुत बड़ी कंपनी के सीईओ थे, उन्होंने मुझे बोला था कि हम अभी अपनी कंपनी में जो सेशंस करवाते हैं, हम उसमें अब ये लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि कर्म करो, फल की चिंता मत करो, कि निस्वार्थ कर्म करो। और जब हमने इन चीज़ को शुरू किया तब हमने देखा कि प्रोडक्टिविटी लेवल ज़्यादा बढ़ा है लोगों में। तो कई लोग अपने ही फ़ायदे के लिए स्पिरिचुअल Practices कर रहे हैं, सो दैट वो अपने करियर में इन चीज़ों में ज़्यादा गेन कर सके। तो दो तरीके, एक जो दुखी है वो spirituality की ओर जा रहे हैं, एक जिनको लग रहा है उस वजह से मेरा काम और अच्छा हो रहा है और बहुत ईज में हो रहा है, मुझे तकलीफ नहीं हो रही है और मैं ज़्यादा Productive हो रहा हूँ, क्रिएटिव हो रहा हूँ।
हम्म।
तो ये दो रीजन्स है कि लोग अभी spirituality की तरफ बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो ये एक रीज़न, और सबसे ज़्यादा यूथ, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंपटीशन आज यूथ में है, चाहे वो मार्क्स को लेकर है, करियर को लेकर है, डिफरेंट सेक्टर्स को लेकर है, कहाँ जाए कहाँ नहीं जाए, जनरेशन गैप को लेकर है, उस टेंशन को कैसे फिलअप करे, रिलेशनशिप को लेकर है। तो उनको एक इतने प्रॉब्लम्स में एक रास्ता दिखता है जो उनको खुश कर रहा है, उनको शांत कर रहा है, दैट इज़ spirituality.